तमिल राडू के कुन्णुर मेरु में वे एलिकोप्टर कैस में जुन्चनों के स्कोडरेन लेडर कुल्दिप सिंग का अंती मिसकार आजुन के पैत्रगाव में होगा साइट कुल्दिप सिंग राव का सव दिल्ली के पाला मेरवेश से रावान हो गया उनकी पार्तियु सरीर को जुन्जन अवय पट्टिय पर लाय जाएगा जा कलक्टर समेत सभी अधिकाई वजन प्रतिनी मौझूद है इसके वाद सड़क मार्ट से उनकी पार्तियु देख को उनकी क्वैत्र गाउ गरडान खुद में लाय जाएगा जा सानिक सम्मान साथ उनका अंतीम संसकार होगा अधिकारी उन बताया कि साड़े ग्यार बजी उनका पार्तियु सरीर जुन्जन पहुचेगा दिल्ले से उनकी बैन जीजा और पत्नी समेत दोन रिस्दार उच्छे सेना के अधिकारी साथ में वही आपको बता दे साइदुवे कुल्दिप सिंग साल 2014 में इंडियान एर्फोस में बरती हुए थे साइदुवे कुल्दिप सिंग राव का पूरा परिवार देश से वो कर रहे है इनके दादा कृपराम राव भी बारतिय सेनम रहे है इसके बाद इस परंपरा को इनके पिता रनदिप सिंग राव ने आगे बढ़ाया और वे बारतिय नो सेना में सामिल वे दादो और पिता की परंपराव ने बात वे साइद की बैन अभीता राव साल 2012 में इंडियान कोश्ट गाड में सायक कमांडेड वनी थी बैन के बाद बाईन के बाई कुल्दिप सिंग साल 2014 में बारतिय वाई सेना में बरति हुए इनके पांच चचेर बाई भी बारतिय सेना में सेवा दे रहे है साइद हुए एक कुल्दिप सिंग की स्यादी दो साल पहले मिरट की रहने वाली यस्मिनी से हुई थी जुंजनों के लाल स्कोडन लेडर कुल्दिप सिंग राव की अंतिम विदाई के लिए दो दिन से उनके पैत्र गाव गर्डान खूर्द सज रहे अंतेश्ट इस्तल तैयार है लोक तिरंगा ले रहे और चिता के लिए लकड़िया तैयार है बस इनतियार है तो सहीद की पार्टिव दोए का हेलिकोप्टर आच्चें बद्वारो कुल्दिप सिंग सहीद होगे थी सहीद है कुल्दिप सिंग के सव को दिल्ली के पाला मेर बेस से उनके पैत्र गाव गर्डान खुद में लाये जा रहे